अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, welcome to Brihan Mumbai Mahanagar Palika शिक्षण विभाग MCGM Virtual Classroom में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है। और जैसे कि आपको पता है कि स्कूल्स हमारे फिल वक्त बंद है, लेकिन तालीम का सिलसिला रुका नहीं है, थमा नहीं है। और जो है हम आपके सामने रोज़ ब रोज़ जो है नए नए लेक्चर्स के साथ जो है हाजिर होते हैं। तो वैसे ही आज का हमारा एक नया इंटरेस्टिंग सेशन लेकर हम आए हैं आपके साथ, और मैं हूं आपकी मुअल्लिमा शेख zarin saba। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की।
अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, welcome to Zarin Saba Virtual Studio. Zarin Saba Virtual Studio में आप तमाम का इस्तकबाल है और मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस को बाकायदगी से देख रहे होंगे। जैसे कि आपको पता है यूट्यूब पर हमारा channel Zarin Saba Virtual Studio पर स्टैंडर्ड फिफ्थ से लेकर स्टैंडर्ड टेन तक के तमाम वीडियोस अवेलेबल हैं और आगे भी आपको हमारे तमाम वीडियोस मिलते रहें, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है inheraf e Noor यानी रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। ये आपके इस सीरीज़ का पार्ट फोर है, ठीक है। पार्ट वन टू थ्री हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ से इसे देख सकते हैं। Refraction of light standard tenth के लिए मजमून है साइंस वन और मैं हूँ आपकी मुअल्लिमा zarin saba from MCGM Virtual Classroom Mumbai. बच्चों स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी और सारी है, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होते हैं। आपको याद होगा हमने पार्ट वन में पहले वीडियो में देखे थे inheraf e Noor यानी रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के बारे में। क्या है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, थोड़ा सा एक क्विक रिवीजन लेते हुए हम आगे बढ़ते हैं। जब नूर की शुआ एक शफाफ वास्ते से निकलकर दूसरे शफाफ वास्ते में दाखिल होती है तब इसकी सिमत तब्दील होती है, इसे ही inheraf e Noor या रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। Light bends inward because the speed of light is slower in water. ठीक है, उमूमन जो नूर की शुआ होती है वो बिल्कुल सीधे रास्ते में सफ़र करती है, उसकी सिमत तब्दील नहीं होती, स्ट्रेट लाइन में जो है नूर की शुआ सफ़र करती है। लेकिन जब वो एक वास्ते से निकलकर दूसरे वास्ते में दाखिल होती है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में दाखिल होती है, तब उसकी सिमत तब्दील होती है और इसे ही inheraf e Noor कहा जाता है।
फिर इसके बाद हमने देखे थे मुख्तलिफ़ वास्तों में नूर का इन्हिराफ। जब नूर की शुआ लतीफ़ वास्ते से कसीफ़ वास्ते में दाखिल होती है तब उमूद की जानिब झुकती है। जब नूर की शुआ कसीफ़ वास्ते से लतीफ़ वास्ते में दाखिल होती है तब वो उमूद से परे हटती है। अगर नूर की शुआ एक वास्ते से दूसरे वास्ते में दाखिल होते वक्त वास्ते में उमूदी दाखिल होती है तो उसकी सिमत नहीं बदलती, यानी वहाँ पर इन्हिराफ नहीं होगा अगर उमूदी दाखिल हो रही है तो। ठीक है, थर्ड वाली फ़ोटो आप देख सकते हैं, पहली और दूसरी वो फ़ोटो में लतीफ़ वास्ते से कसीफ़ वास्ते में या कसीफ़ वास्ते से लतीफ़ वास्ते में दाखिल होते वक्त उसमें इन्हिराफ होता है। ये हमने लास्ट टाइम देखे थे। फिर हमने देखे थे डिस्पर्शन ऑफ लाइट, नूर का बिखरना किसे कहते हैं। किसी भी मादी वास्ते में नूर का अपने जुज़वी रंगों में अलायदा होना नूर का बिखरना कहलाता है। हमने देखे थे कि किस तरह से प्रिज्म से जब एक सूरज की रोशनी या वाइट लाइट गुजरती है तो वो सात रंगों में बिखर जाती है। तो ये सात रंग जो है जिसे विबज्योर है ना, इस नाम से हम याद रख सकते हैं। तो इसे ही नूर का बिखरना या डिस्पर्शन ऑफ लाइट कहा जाता है। सर आइजक न्यूटन ने सबसे पहले सूरज की रोशनी का तीफ हासिल करने के लिए शीशे के मंशूर यानी प्रिज्म का इस्तेमाल किया। ये हमने भी लास्ट टाइम देखे थे कि सर आइजक न्यूटन ने जो है सबसे पहले बताया था कि किस तरह से शीशे के मंशूर या प्रिज्म से जब सूरज की रोशनी गुजरती है तो सात रंगों का तीफ हासिल होता है। आज हम इससे आगे देखेंगे। आज हम देखने वाले हैं जुज़वी और कुल्ली अंदरूनी इन्कास के बारे में, यानी partial and total inter internal reflection के बारे में। जुज़वी और कुल्ली अंदरूनी इन्कास, partial and total internal reflection क्या है देखते हैं। जब नूर कसीफ वास्ते से लतीफ़ वास्ते में दाखिल होता है, इस वक्त नूर जुज़वी तौर पर मुनक्किस होता है। ठीक है, यानी इन्कास के कवानीन के मुताबिक नूर का कुछ हिस्सा पहले वास्ते में मुनक्किस होकर दोबारा कसीफ वास्ते की तरफ लौट जाता है, इसे ही जुज़वी इन्कास या पार्शियल रिफ्लेक्शन कहते हैं। बकिया रोशनी का इन्हिराफ हो जाता है। Partial reflection and refraction occurs as light reaches the boundary between two media या two medium, some light is reflected and some is refracted। ठीक है, कुछ का जो है इन्कास होता है और कुछ जो है वो वापस पलट जाती है। तस्वीर में जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर देख सकते हो, जब हम इस तरह के शीशे से बाहर देखते हैं तो आप उस बच्ची का देख रहे हो, कुछ हिस्सा नज़र आ रहा है, उस, उसका पूरी तरह से अक्स नहीं नज़र आ रहा, कुछ नज़र आ रहा है, कुछ नज़र नहीं आ रहा है। एयर वाटर में यहाँ पे एग्जांपल दी आई गई है और जब नूर की शुआ दागी गई तो रिफ्रैक्टेड रे आप देख सकते हो, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी यहाँ पर देखा जा सकता है। Some light is refracted and reflected and some is refracted. ठीक है, कुछ जो है क्या हो रही है, मुनक़िस हो रही है, कुछ आर पार उस वहाँ से गुजर रही है। पार्शियल रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन क्या है? Sun shining on water, if the angle of incidence is nearly zero, sun is directly overhead, most of the light penetrates the surface and very little is reflected. As the angle of incidence increases, that is at time of sunset, जब सूरज गुरूब होता है उस वक्त, more light is reflected at the surface and less light penetrates the surface to be refracted. ठीक है, पहली वाली एग्जाम्पल जब सूरज जो है सर के ऊपर होता है तो वो दी गई है, दूसरी वाली एग्जाम्पल जब सूरज गुरूब होता है तो उसकी दी गई है। दोनों आप तस्वीर में ए और बी देख सकते हैं। पार्शियल रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन यहाँ दिया हुआ है, देख सकते हैं आप लोग। As the angle of incidence increase, more light will be reflected and less refracted. ज़्यादा लाइट जो है रिफ्लेक्ट होती है और बहुत कम लाइट जो है वो रिफ्रैक्ट होती है, मुनक़िस होती है। अभी यहाँ पर एक और एग्जांपल दी गई है, वो बस में देखिए एक लड़की है, ट्रेन में बैठी है और आप देख सकते हो कि वो बाहर का भी मंजर आपको नज़र आ रहा है, कार के उस तरफ का भी, कांच के उस तरफ का भी, सॉरी, और वो लड़की भी आपको मिरर में नज़र आ रही है। While looking out of a window you can often see the reflection of object inside the room. लड़की रूम के अंदर है लेकिन उसका भी आपको रिफ्लेक्शन कांच पर नज़र आ रहा है, that is your face, as well as objects that are outside of the window. लेकिन विंडो के बाहर के जो ऑब्जेक्ट है वो भी आपको नज़र आ रहे हैं, साथ ही विंडो पर आपको अपना रिफ्लेक्शन भी नज़र आ रहा है। तो इसको ही पार्शियल रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन कहते हैं। देखिए यहाँ पर फ़र्क जो है बताया गया है, रिफ्लेक्शन क्या है। तस्वीर में आप देख सकते हो कि आपको पानी के नीचे के पत्थर भी नज़र आ रहे हैं और अतराफ के जो दरख्त और पहाड़ है उसका अक्स भी पानी पर नज़र आ रहा है। तो जो पत्थर का अक्स नज़र आ रहा है या दरख्तों का अक्स पानी की सतह पर नज़र आ आ रहा है वो रिफ्लेक्शन है। और जो आपको पानी के अंदर, पानी इतना साफ और शफाफ है कि पानी के अंदर के पत्थर तक नज़र आ रहे हैं, वो ट्रांसमिशन या रिफ्रैक्शन है। एक और एग्जांपल यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रिफ्लेक्शन और वीक ट्रांसमिशन बताया गया है। जो पहाड़ का अक्स आप देख सकते हो तो पहाड़ का अक्स जहाँ नज़र आ रहा है वहाँ पत्थर नीचे के नज़र नहीं आ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, स्ट्रॉन्ग रिफ्लेक्शन हो रहा है, पहाड़ का अक्स जो है नज़र आ रहा है लेकिन वीक ट्रांसमिशन है। जबकि जहाँ पर आपको पत्थर एकदम क्लियर नज़र आ रहे हैं वहाँ पर वीक रिफ्लेक्शन है लेकिन स्ट्रॉन्ग ट्रांसमिशन है।
देखिए, जुज़वी और कुल्ली अंदरूनी इनकास यहाँ पे आप देख सकते हो कि जब रोशनी कसीफ वास्ते से लतीफ़ वास्ते में दाखिल होती है, तब वो उमूद से परे हटती है, यानी ज़ाविया वकू आए और ज़ाविया आर से ज़ाविया Inheraf जो आर है उससे छोटा होता है, जैसे कि शक्ल में बताया गया है। अगर आई की पैमाइश बढ़ाई जाए तो स्नेल के कानून के मुताबिक आर की पैमाइश में भी इजाफा होता जाता है, क्योंकि Inheraf नुमा मुस्तकिल होता है। देख सकते हैं आप लोग, जब हम आई की पैमाइश बढ़ाएंगे तो आर की पैमाइश में भी इजाफा होगा। आई की ये मखसूस कीमत के लिए आर की कीमत 90 तकरीबन जब हो जाती है तो आई की इस मखसूस कीमत के ज़ाविये को फासिल ज़ाविया या क्रिटिकल एंगल कहते हैं। ज़ाविया फासिल से बड़े ज़ाविया वकू वाली शुआओं के ज़ाविया मुनहरफ़ा की कीमत 90 डिग्री से ज़्यादा होती है और ये शुआएँ कसीफ वास्ते में दोबारा पलट जाती है। इस हालत में मुकम्मल रोशनी का इन्कास होता है, यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है और इसे ही कुल्ली अंदरूनी इन्कास या मुकम्मल अंदरूनी इन्कास कहा जाता है। तस्वीर में नीचे आप देख सकते हो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन बताया गया है, लाइट रे दिखाई गई है, एंगल ऑफ इंसिडेंस आए आप वहाँ पर देख सकते हो और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर से वहाँ बताया गया है। और ये लाइट रे कहाँ पर दिखाया जा रहा है, ग्लास में, ऊपर जो है मीडियम एयर, नीचे ग्लास जो है दिया हुआ है। तो इस हालत में मुकम्मल रोशनी का इन्कास होता है और इसे ही अंदरूनी इन्कास, कुल्ली अंदरूनी का इन्कास या मुकम्मल अंदरूनी इन्कास कहते हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पर आप जो है देख सकते हो उस शख्स के हाथ में घड़ी है और उसका मुकम्मल इन्कास हो रहा है और पूरी तरह से उसका शेडो जो है वहाँ पे आपको नज़र आ रहा है उस कांच में या पानी में। तो ये भी एग्जाम्पल है मुकम्मल अंदरूनी इन्कास की। मुकम्मल अंदरूनी इन्कास यहाँ पे भी आप देख सकते हो कुछ एग्जाम्पल मुकम्मल अंदरूनी इन्कास की बताई गई है। देखिए पानी में आप देख रहे हैं कि वो लड़की जब डाइविंग के लिए अंदर जा रही है तो उसका बिल्कुल ऊपर आपको जो है उसका अक्स नज़र आएगा। ये भी एक स्विमिंग पूल है। स्विमिंग पूल में ऐसे लग रहा है कि डबल सीढ़ियाँ मौजूद है, लेकिन ऐसा नहीं है। जो अंदर की तरफ जो सीढ़ियाँ हैं इसका ही कंप्लीट जो है आपको रिफ्रैक्शन ऊपर नज़र आ रहा है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की एक और एग्जांपल देखिए, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ऊपर जो कछुआ है उसका बिल्कुल एग्जैक्ट रिफ्लेक्शन आप पानी की सतह पर देख सकते हैं। तो इसे ही टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं।
Total internal reflection when the angle of incidence is greater than the critical angle, there is no refracted light. All the light is reflected back into the medium from which it came. Total internal reflection यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। ज़ाविया फासिल की कीमत हम ज़ैल के ज़ाब्ते से मालूम कर सकते हैं अगर हमें पता करनी हो। One N two is equal to sine I upon sine R. कुल्ली अंदरूनी इन्कास के लिए आई इज़ इक्वल टू ज़ाविया फासिल R is equal to ninety degree है, तो one N two is equal to sine I upon sine ninety. चूँकि साइन नाइन्टी जो है कितना होता है, वन होता है, तो इसके लिए one N two is equal to sine I. अब देखते हैं कौसे कज़ा का बनना या धनक या रेनबो जिसे हम कहते हैं वो किस तरह से बनती है। आपने बारिश के दिनों में अक्सर आसमान में इस तरह का सात रंगों का पट्टा देखे होंगे, है ना। इसे हम क्या कहते हैं, कौसे कज़ा या रेनबो कहते हैं। देखने में ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत मालूम होती है। तो कौसे कज़ा जो है एक खूबसूरत कुदरती मज़हर है या नेचुरल फेनोमेनन हम इसे कह सकते हैं, जो बैक वक्त कई कुदरती अवामिल का मजमुआ होता है, जैसे नूर का बिखरना, Inheraf e Noor और अंदरूनी इन्कास वगैरह। ख़ास तौर से बारिश होने के बाद आसमान में हमें कौसे कज़ा नज़र आता है। पानी के जो छोटे छोटे नन्हे कतरे होते हैं वो छोटे मंशूर की तरह अमल करते हैं। आप लोगों ने अ, अ, पिछले वीडियो में हमने देखे ना कि जो शीशे का मंशूर होता है या प्रिज्म जिसे हम कहते हैं, तो वो जो प्रिज्म पर जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो किस तरह से उसका इन्कास होता है और सात रंगों का पट्टा हमें नज़र आता है। तो बिल्कुल वैसे ही ये जो पानी के छोटे-छोटे कतरे होते हैं वो छोटे मंशूर की तरह जो है अमल करते हैं। और नीचे की तस्वीर में आप देख सकते हो पानी का कतरा हो, उसके ऊपर नूर की शुआ पड़ रही है, अंदरूनी इन्कास हो रहा है। और जब रोशनी की शुआएँ फ़िज़ा में मौजूद पानी के इन कतरों से गुजरती है तब इन शुआओं का Inheraf होता है और बिखराव होता है। उसके बाद कतरों में रोशनी का अंदरूनी इन्कास होता है, ठीक है, इंटरनल रिफ्लेक्शन जो हमने थोड़ी देर पहले देखे। और आखिर में कतरे से बाहर आते हुए दोबारा से शुआ का Inheraf होता है। इन तमाम कुदरती मज़ाहिर का मजमूई असर हमें कौसे कज़ा की शक्ल में दिखाई देता है। देखिए यहाँ पर इस तरह से सूरज की रोशनी आ रही है, पानी के उन छोटे-छोटे जो कतरे होते हैं उनसे टकराती है और फिर वहाँ पर क्या होता है, इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है और हमें कौसे कज़ा नज़र आती है।
देखिए यहाँ पर भी बताया गया है how a rainbow forms, light आ रही है और वाटर ड्रॉपलेट है, उसमें क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है, फिर रिफ्लेक्शन होता है और फिर उसके बाद जो ऑब्जर्वर होते हैं या जो उसे देखने वाले होते हैं उन्हें सात रंगों का पट्टा नज़र आता है। और इसमें भी सात रंगों की सीक्वेंस वही है जो हमने मंशूर में देखे थे, विबजोर है ना, VIBGYOR, violet, Indigo, blue, green, जो सीक्वेंस है विबजोर की वही यहाँ पर जो है इस तरह से फॉलो होती है और हमें खूबसूरत धनक नज़र आती है। अब एक मिसाल जो है हल्की हुई यहाँ पे बताई गई है कि आपको पानी का मुतलक इन्हिराफ नुमा 1.36 है। पानी में नूर की रफ्तार हमको मालूम करनी है। खला में नूर की रफ्तार दी गई है तीन ज़रब दस की कुव्वत आठ मीटर पर सेकेंड। तो दी हुई मालूमात की बिना पर V one is equal to तीन ज़रब दस की कुव्वत आठ मीटर पर सेकेंड और N is equal to one point three six है। पानी का मुतलक इन्हिराफ नुमा एन दिया हुआ है, तो N is equal to V one upon V two, तो one point three six is equal to तीन की कुव्वत ज़रब तीन ज़रब दस की कुव्वत आठ बटे वी टू। वी टू अगर हम उस तरफ लेकर चले जाएंगे तो वन पॉइंट थ्री सिक्स यहाँ नीचे आ जाएगा, ठीक है, ज़रब है तो वो तकसीम में यहाँ पर आ जाएगा। और जब हम इसे मुख्तसर करते हैं तो V two is equal to होगा टू पॉइंट टू वन इंटू दस की कुव्वत आठ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो ये पानी में नूर की रफ्तार हमें यहाँ पर पता चल गई। तो इस तरह की भी अगर कुछ एग्जाम्पल, एक ये तो किताब में दी गई थी और एक एग्जाम्पल दी हुई है, वो आप लोग खुद देखिए और हल करने की कोशिश कीजिए। अब एक छोटी सी सरगर्मी जो है यहाँ आप लोगों के लिए दी हुई है। क्या है आपके लिए सरगर्मी? आपकी किताब के आखिर में दिया है कि अपने उस्ताद की रहनुमाई में लेज़र आला और साबुन के पानी का इस्तेमाल करके नूर के इन्हिराफ का मुताला कीजिए। साबुन के पानी का इस्तेमाल करके और लेज़र, आजकल बच्चों के पास लेज़र्स होते ही हैं, है ना, खेलने के लिए लेज़र का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसकी मदद से रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट का आपको मुताला करना है। साबुन के आप पानी पर आप इस तरह से लेज़र की शुआ को डाल सकते हैं या साबुन के पानी के आप बुलबुले बनाकर उस पर लेज़र की शुआ को डालिए और फिर देखिए क्या होता है। और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि अगर आपने तजुर्बा किया तो आपको उसका क्या नतीजा हासिल। तो thank you so much for watching. आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है जो कुछ आज आपको बताया गया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अगर आप लोगों के कोई भी सवालात हैं तो आप अपने सवालात हमसे पूछ सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप सवाल पूछिए, आपके जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी।
और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद press the bell icon to get all the notification. Thank you so much for watching. अब अगले हफ्ते आप लोगों से एक नए वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।
तो बच्चों, मुझे उम्मीद है जो कुछ आज आपको पढ़ाया गया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा, और अगर आपको नहीं समझ में आया है तो हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, आप इसे दोबारा से जो है देख सकते हैं और अपने साथ जो है अपनी टेक्स्ट बुक ज़रूर रखिए ताकि आपको जो है तमाम पॉइंट्स अच्छी तरह से समझ में आए। तो अब आप लोगों से इंशाल्लाह अगले हफ्ते एक नए वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह।